Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC gd का 17 नवंबर का सभी शिफ्टों का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 17 नवंबर के सभी शिफ्टों के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC gd का रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि नवंबर 2020 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में खेलने की न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित कर दी है। तो देखिए, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा जो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में खेलने का जो न्यूनतम आयु है ना, ये 15 वर्ष जो है निर्धारित कर दिया गया है। तो 15 वर्ष आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि 2020 का यूएस ओपन का खिताब ये जो है किसने जीता है। तो देखिए 2020 का जो यूएस ओपन का खिताब है ना, ये डोमिनिक थीम ने जीता है। तो डोमिनिक थीम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले 2020 का फ्रेंच ओपन पुरुष एकल में किसने जीता है, तो फ्रेंच ओपन का जो खिताब है ये राफेल नडाल ने जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन का अगर पूछा जाए तो ये नोवाक जोकोविच ने जीता है। वहीं अगर महिला की बात कर ले तो महिला में फ्रेंच ओपन का जो खिताब है ये इग्वा स्वेटेक ने जीता है। यूएस ओपन की बात कर ले तो नाओमी ओसाका ने जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन अगर पूछा जाए तो ये सोफिया कैनिन ने जीता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन सा बैंक जो है व्हाट्सएप का सहकारी बैंक नहीं है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका SBI, HDFC, Axis bank और जियो पेमेंट बैंक दिया हुआ था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि व्हाट्सएप का जो सहकारी बैंक है ना, एक तो आपका एसबीआई है, एचडीएफसी है, एक्सिस बैंक है और एक आईसीआईसीआई बैंक है। तो ये चार जो है ये आपके व्हाट्सएप के सहकारी बैंक यानी पार्टनर है। लेकिन ये जो जियो पेमेंट बैंक है ना, ये व्हाट्सएप का सहकारी बैंक नहीं है। तो जियो पेमेंट बैंक आपका करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि यक्षगान ये जो है किस राज्य का लोक नृत्य है। तो देखिए ये जो यक्षगान है ना, ये आपका कर्नाटक राज्य का लोक नृत्य है। तो कर्नाटक आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि आईपीएल 2020 में ऑरेंज कैप ये जो है किस खिलाड़ी को मिला है। तो देखिए आईपीएल 2020 में ऑरेंज कैप जो है ये आपका केएल राहुल को प्रदान किया गया है। तो केएल राहुल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वहीं अगर 2021 का पूछ ले कि 2021 में ऑरेंज कैप किस खिलाड़ी को दिया गया है, तो ये ऋतुराज गायकवाड़ को दिया गया है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है।
उसके अलावा ये आपसे पूछ दिया जाए कि आईपीएल 2020 में पर्कल पर्पल कैप ये जो है किस खिलाड़ी को मिला है, तो पर्पल कैप जो है 2020 में ये कागिसो रबाडा को दिया गया है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भरतनाट्यम के जनक कौन है, तो देखिए भरतनाट्यम के जनक जो है ये भरत मुनि है। तो भरत मुनि आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले भरतनाट्यम ये जो है किस राज्य का लोक नृत्य है, तो ये तमिलनाडु राज्य का लोक नृत्य है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बराक घाटी ये जो है किस राज्य में है, तो देखिए ये जो बराक घाटी है ना ये आपका असम के दक्षिण में स्थित नदी घाटी है। तो असम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि इसरो की स्थापना ये जो है कब हुआ था, तो देखिए इसरो का जो स्थापना है ना ये 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था। और बात कर ले इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है, तो बेंगलुरु में है। इसरो का एग्जाम में फुल फॉर्म पूछा जाता है तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बचत मुद्रा जो अपने पास रखते हैं और बैंक में रखते हैं उसके अनुपात को क्या कहा जाता है, तो देखिए इसका आंसर मुझे नहीं पता है। जिन भी कैंडिडेट्स को अगर इसका आंसर पता है वो कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि पानीपत का युद्ध ये जो है कब हुआ था, तो देखिए एग्जैक्ट बच्चों द्वारा मुझे नहीं पता चला है कि प्रथम युद्ध पूछा गया था, द्वितीय युद्ध पूछा गया था या फिर तृतीय युद्ध पूछा गया था। तो देखिए पानीपत का जो प्रथम युद्ध है ना ये आपका 21 अप्रैल 1526 को हुआ था। द्वितीय युद्ध की बात कर ले तो ये 5 नवंबर 1556 को हुआ था। तृतीय युद्ध अगर पूछा गया होगा तो ये 14 जनवरी 1761 को लड़ा गया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि सीबीआई का कार्यकाल दो वर्ष से बढ़ाकर जो है कितने वर्ष कर दिया गया है, तो देखिए हाल ही में सीबीआई का जो कार्यकाल है ना ये दो वर्ष से बढ़ाकर पाँच साल कर दिया गया है, तो फाइव ईयर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि गोदावरी नदी की कौन सी सहायक नदी है, तो देखिए गोदावरी नदी का जो सहायक नदी है ना ये पैगंगा नदी है, प्राणहिता नदी है, इंद्रावती नदी है, मंजीरा साबरी नदी और मनेर, ये सब जो है आपके गोदावरी नदी के सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि 1960 में चंद्रमा पर एक उपग्रह भेजा गया था जो कि अब तक कितने चक्कर पूरा कर चुका है, तो देखिए 1960 में जो चंद्रमा पर एक उपग्रह भारत द्वारा भेजा गया था और ये जो अभी तक लगभग 9000 तक जो है चक्कर पूरा कर चुका है, तो 9000 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बांग्लादेश पाकिस्तान से कब आज़ाद हुआ था, तो देखिए बांग्लादेश पाकिस्तान से जो है ये 26 मार्च 1971 को आज़ाद हुआ था, तो 1971 आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि 10 सिर वाले को क्या कहते हैं, तो देखिए 10 सिर वाले को जो है ये दशानन कहा जाता है, तो दशानन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अनासक्त का जो है विलोम शब्द पूछा गया था, तो देखिए अनासक्त का जो विलोम शब्द होता है ना वो आसक्त होता है, तो आसक्त आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि कांटों पर लेटना मुहावरे का अर्थ पूछा गया था, तो देखिए कांटों पर लेटना मुहावरे का जो अर्थ होगा ना वो बेचैन होना होगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था टू लिप्स ए मेमोयर पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक के जो लेखक है ना ये विक्रम सेठ हैं, तो विक्रम सेठ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी के द्वारा क्या रखा गया है? तो देखिए हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का जो नाम बदलकर है ना ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में, तो देखिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार ये इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे बिरानवे में हुआ था, जो कि सर्वोच्च खेल सम्मान है। और ये जो है किसके द्वारा दिया जाता है? तो ये राष्ट्रपति के द्वारा दिया जाता है। वहीं अगर बात कर ले इसमें कितनी राशि प्रदान की जाती है, तो 25 लाख रुपए की जो है राशि प्रदान किया जाता है। बात कर ले इसके प्रथम विजेता कौन रहे थे, तो प्रथम जो विजेता थे ये विश्वनाथन आनंद थे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। वहीं अगर बात कर ले मेजर ध्यानचंद का पुराना नाम क्या था, तो ये राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और राष्ट्रीय खेल दिवस ये कब मनाया जाता है, तो देखिए राष्ट्रीय खेल दिवस जो है ये 29 अगस्त को हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की जयंती पर मनाया जाता है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। वहीं अगर बात कर ले 2021 में कितने लोगों को जो है मेजर ध्यानचंद पुरस्कार दिया गया है, तो देखिए 2021 में 12 लोगों को जो है मेजर ध्यानचंद पुरस्कार दिया गया है। और वो लोग का नाम आप ध्यान में रखिएगा कौन कौन से हैं, तो एक तो नीरज चोपड़ा को दिया गया जो कि एथलेटिक्स से संबंधित है, रवि दहिया को दिया गया जो कि कुश्ती से संबंधित है, पीआर श्रीजेश को दिया गया जो कि हॉकी से संबंधित है, लवलीना बोरगोहेन को दिया गया जो कि मुक्केबाजी से संबंधित है, सुनील छेत्री को दिया गया जो कि फुटबॉल से संबंधित है, मिताली राज को दिया गया जो कि क्रिकेट से संबंधित है। वहीं पांच पैरा एथलीट्स को भी जो है दिया गया है। पैरा एथलीट्स का नाम देख लीजिए, प्रमोद भगत को दिया गया जो कि बैडमिंटन से संबंधित है, सुमित अंतिल को दिया गया जो कि एथलेटिक्स से संबंधित है, अवनी लेखारा को दिया गया जो कि निशानेबाजी से संबंधित है, कृष्णा नागर को दिया गया जो कि बैडमिंटन से संबंधित है, मनीष नरवाल को दिया गया है जो कि निशानेबाज से संबंधित है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि चंद्रशेखर आज़ाद ने किस जगह पर जो है खुद को गोली मारी थी, तो देखिए चंद्रशेखर आज़ाद ने जो है 27 फरवरी 1931 को गोली मारे थे। और कहाँ पर, तो ये इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में मारे थे। और इलाहाबाद का जो नया नाम है क्या है, तो प्रयागराज है, लेकिन आपके ऑप्शन में जो इलाहाबाद दिया हुआ था तो इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे के शिफ्ट में अगर आपसे पूछा जाए कि कब इन्होंने जो है गोली मारी थी खुद को, तो सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस को जो है गोली मारे थे। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि 2019-20 में कुल कितने लोगों को जो है पद्म पुरस्कार दिया गया था, तो देखिए 2019-20 का पूछा गया था, ठीक है। तो देखिए 2019 में 112 लोगों को जो है पद्म पुरस्कार प्रदान किया गया था, तो 112 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। वहीं अगर 2000 इस सूची में चार लोगों को जो है पद्म विभूषण दिया गया था, चौदह जो है पद्म भूषण दिया गया था और चौरानवे लोगों को जो है वो पद्मश्री प्रदान किया गया था। वहीं अगर बात कर ले 2020 के बारे में तो 2020 में जो है सात को पद्म विभूषण दिया गया था, सोलह को पद्म भूषण और 118 लोगों को जो है पद्मश्री से नवाजा गया था। 2021 की अगर पूछा जाए आगे के शिफ्ट में तो 2021 में 119 लोगों को दिया गया था, जिसमें सात लोगों को जो है पद्म विभूषण, दस लोगों को जो है पद्म भूषण और 102 लोगों को जो है पद्मश्री का अवार्ड प्रदान किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि किस राज्य ने हाल ही में जो है साल्ट कार्यक्रम शुरू किया है। तो देखिए हाल ही में साल्ट कार्यक्रम जो है जहाँ पे ऑप्शन में आपका तेलंगाना, बिहार, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश दिया हुआ था। तो देखिए हाल ही में आंध्र प्रदेश राज्य द्वारा जो है साल्ट कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। और साल्ट का फुल फॉर्म अगर पूछा जाए तो supporting Andhra's learning transpose sorry transformation है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। तो आंध्र प्रदेश करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है सीएनजी का जो है फुल फॉर्म पूछा गया था। तो देखिए सीएनजी का जो फुल फॉर्म होता है ना वो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। वहीं अगर एलपीजी का आपसे पूछा जाए कि शिफ्टों में तो देखिए एलपीजी का जो फुल फॉर्म होता है ना वो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि 1960 में चंद्रमा पर एक उपग्रह भारत ने भेजा था, अब तक कितने चक्कर जो है पूरा कर चुका है, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। लेकिन बच्चों के द्वारा जो है मुझे इसके ऑप्शन नहीं मिले हैं। अगर किसी बच्चों को इसका ऑप्शन पता तो वो कमेंट करके बता सकता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बांग्लादेश पाकिस्तान से जो है कब आज़ाद हुआ था। तो देखिए बांग्लादेश जो है ये 26 मार्च 1971 को पाकिस्तान से आज़ाद हुआ था। तो 26 मार्च 1971 करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बचत मुद्रा अपने पास रखते हैं और बैंक में जमा करते हैं। ये जो आपका इकोनॉमिक्स से प्रश्न आया था, इसके पूरा प्रश्न जो है नहीं मिल पाया है। जिसको भी पता है ये कमेंट करके बता सकते हैं और ऑप्शन भी बता सकते हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था हिंदी से कि दस सिर वाले को जो है क्या कहते हैं। तो देखिए दस सिर वाले को जो है ये दशानन कहा जाता है। तो दशानन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अनासक्त का जो विलोम शब्द पूछा गया था। तो देखिए अनासक्त का जो विलोम शब्द होगा ना वो आसक्त होगा, तो आसक्त आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि कांटों पर लेटना मुहावरे का अर्थ पूछा गया था। तो देखिए कांटों पर लेटना मुहावरे का जो अर्थ होगा ना वो बेचैन होना होगा, तो बेचैन होना आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन आया था कि 2020 में आईसीसी द्वारा विराट कोहली को कौन सा अवार्ड मिला है। तो देखिए 2020 में आईसीसी द्वारा जो है विराट कोहली को दशक का सर्वश्रेष्ठ एक दिवसीय क्रिकेटर घोषित किया गया है। तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर लें इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में 2020 में आईसीसी द्वारा कौन सा अवार्ड दिया गया किस किस खिलाड़ी को? तो देखिए ICC men's test cricketer of the decade का जो अवार्ड है ये स्टीवन स्मिथ को दिया गया है, जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। वहीं अगर ICC male cricketer of the decade का अवार्ड पूछा जाए तो ये विराट कोहली को दिया गया है। ICC men's ODI cricketer of the decade ये जो है किसे मिला है, तो ये विराट कोहली को दिया गया है। वहीं अगर men's T twenty cricketer of the decade का अवार्ड ये जो है किसे मिला है, तो ये राशिद खान को दिया गया है। वहीं अगर ICC spirit of cricket award of the decade ये जो है किसे मिला है, तो देखिए आईसीसी क्रिकेट अवार्ड का जो डिकेड का अवार्ड है ना, ये एम एस धोनी को दिया गया है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा ये भी पूछा जा सकता है कि ICC female cricketer of the decade का अवार्ड ये जो है किसे मिला है, तो ये एलिशा पेरी को दिया गया है। Women's ODI cricketer of the decade का अवार्ड किसे मिला है, तो ये भी आपका एलिशा पेरी को दिया गया है। Women's T twenty cricketer of the decade का अवार्ड ये जो है किसे मिला है, तो ये भी आपका एलिशा पेरी को दिया गया है। वहीं अगर पूछा जाए कि ICC men's associate cricketer of the decade का अवार्ड ये जो है किसे मिला है, तो देखिए associate cricketer of the decade का जो अवार्ड है ना, ये काइल कोएट्जर को दिया गया है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अठारह सौ चौरानवे में ओलंपिक कांग्रेस कहाँ आयोजित हुआ था, तो देखिए अठारह सौ चौरानवे का जो ओलंपिक कांग्रेस है ना, ये पेरिस फ्रांस में आयोजित किया गया था, तो पेरिस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वहीं अगर आगे के शिफ्ट में अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रथम ओलंपिक खेलों का आयोजन ये जो है किस देश में हुआ था, तो देखिए प्रथम ओलंपिक खेल का जो आयोजन है ना, ये आपका यूनान की राजधानी एथेंस में किया गया था। और कब किया गया था, तो ये अठारह सौ छियानवे में किया गया था, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि 2020 में बिहार के विधानसभा अध्यक्ष ये जो है कौन बने थे, तो देखिए 2020 का जो सत्रहवां विधानसभा चुनाव हुआ था ना, उसमें जो बिहार के विधानसभा अध्यक्ष बने थे ये विजय कुमार सिन्हा बने थे, तो विजय कुमार सिन्हा आपका करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले वर्तमान में बिहार के मुख्यमंत्री कौन है, तो ये नीतीश कुमार है, और राज्यपाल कौन है, तो ये फागू चौहान है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि यस बैंक के संस्थापक कौन है, तो देखिए यस बैंक के जो संस्थापक हैं ये राणा कपूर और अशोक कपूर हैं, तो इन दोनों में से जो भी ऑप्शन में दिया होगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये जो यस बैंक है ना, ये भारतीय निजी क्षेत्र का बैंक है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो मुंबई में है। बात कर ले यस बैंक की स्थापना कब हुई थी, तो 2004 में हुआ था। और वर्तमान में यस बैंक के एमडी और सीईओ कौन है, तो देखिए वर्तमान में जो एमडी और सीईओ है ना, ये प्रशांत कुमार है। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि कुतुब मीनार का पांचवी मंजिल का निर्माण ये जो है किसने करवाया था, तो देखिए मैं आपको बता दूं पहले कि कुतुब मीनार का जो निर्माण है ना, ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था, ठीक है, प्रारंभ में, लेकिन इनकी मृत्यु के बाद जो है इल्तुतमिश ने इसका जो है पूर्ण कराया था।
और इल्तुतमिश के द्वारा जो है चार मंजिल बनवाया गया था, परंतु 1370 ईस्वी में जो है बिजली गिर जाने से इसकी चौथी मंजिल जो है वो ध्वस्त हो गया था। तो फिरोज शाह तुगलक ने इसकी मरम्मत कराई थी तथा चौथी मंजिल के स्थान पर दो मंजिल बनवा दिए थे, जिसमें कुतुब मीनार पांचवी मंजिल हो गई थी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल का निर्माण किसने करवाया था? तो देखिए पांचवी मंजिल का जो निर्माण है ना ये फिरोज शाह तुगलक के द्वारा करवाया गया था। तो फिरोज शाह तुगलक आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अनुच्छेद छिहत्तर ये जो है किससे संबंधित है? तो देखिए अनुच्छेद छिहत्तर में जो है इसके अकॉर्डिंग राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को जो है होने के योग्य किसी व्यक्ति को जो है भारत का महान्यायवादी जो है वो नियुक्त करते हैं। तो किससे संबंधित है? तो महान्यायवादी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और महान्यायवादी ये जो है भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार तथा उच्चतम न्यायालय में भारत सरकार का प्रमुख वकील होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो देखिए हीमोग्लोबिन की कमी से जो है ये आपका एनीमिया रोग होता है। तो एनीमिया आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि one nation one ration card जो स्कीम है ना ये कब शुरू हुआ था? तो देखिए one nation one ration scheme यानी जो योजना है ये आपका 9 अगस्त 2020 से शुरू हुआ था। तो 9 अगस्त 2020 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बात कर ले किस अधिनियम के तहत हुआ था, तो ये आपका राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम यानी नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के अंतर्गत जो है ये आपका शुरू किया गया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था गिरी का जो है पर्यायवाची शब्द पूछा गया था। तो देखिए गिरी का जो पर्यायवाची शब्द होता है ना वो पहाड़ होता है, तो पहाड़ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका यहाँ पर आया था कि राजस्थान के थार मरुस्थल में बहने वाली सबसे लंबी नदी का नाम पूछा गया था। तो देखिए राजस्थान के थार मरुस्थल में बहने वाली जो सबसे लंबी नदी है ना ये लूनी नदी है, तो लूनी नदी आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि तेलंगाना उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश ये जो है कौन बनी है? तो देखिए हाल ही में तेलंगाना उच्च न्यायालय की जो पहली महिला मुख्य न्यायाधीश है ना ये हिमा कोहली बनी है, तो हिमा कोहली आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि घृणा का जो है पर्यायवाची शब्द पूछा गया था। तो देखिए घृणा का जो पर्यायवाची शब्द होता है ना वो नफरत होता है, द्वेष होता है, असंतोष होता है, नाराजगी होता है, विरोध होता है, सहज होता है, विरोधी होता है। तो इनमें से जो भी आपका दिया होगा ना वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि पाँव उखड़ना मुहावरे का अर्थ पूछा गया था। तो देखिए पाँव उखड़ना मुहावरे का जो अर्थ होगा ना वो हिम्मत हारना होगा या फिर सांस खोना होगा। तो इन दोनों में से जो भी दिया होगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि उज्जवल और एक आपका जो है तिरस्कार का जो है शुद्ध वर्तनी पूछा गया था। तो देखिए उज्जवल का जो शुद्ध वर्तनी होगा ना वो यही होगा, तो ये जिन्होंने भी टिक किया होगा उनका करेक्ट हो जाएगा। और एक जो आपका तिरस्कार का जो है शुद्ध वर्तनी पूछा गया था। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि तीन से चार प्रश्न जो है आपके पर्यायवाची शब्द से पूछे जा रहे हैं। उसके बाद तीन से चार आपके दो से चार आप मान सकते हैं कि विलोम शब्द पूछे जा रहे हैं, दो क्वेश्चन जो है आपके मुहावरे से पूछे जा रहे हैं। तो हिंदी के प्रश्न ज़्यादा टफ नहीं आ रहे हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और यदि आपको इस क्वेश्चन का पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम का जो लिंक है ना आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से ईजिली इस आ, इस क्वेश्चन का पीडीएफ आप ले सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.